अस्सलाम अलेकूम मुजब लाहमाद उमीद करता हूं आप सब करिया से होंगे जैसा कि आपको पता है कि पाकिसान जो है तीसरा मंडे हाट चुका है और न्यूजिलेंड जो है पाकिसान में को मद्दे नजर रखते हैं पहले बैडिंग और पाकिसान है तो पाकिसान में जो बैडिंग स्टार्ट की तो शान मसूज आज घेल लेते हैं तो शान्मसूज जो है सब्सक्राइब कर नी सके और वह बाबा रहे हैं तो वाबा बाबा भी जाद सकोर ने कर सकते पाकिसान प्रजली हो गया थे लेकिन फखर और जो है रिजवान ने थोड़ी सी लिंबी पाटनर्शिप की और अच्छा फासा पाइसां को स्कॉर दिया बट यह वही बात में पर क कि इनिंग्स बिल्ड की जिससे यह वा कि आने वाले बैस्मन को तो यह उता हुआ कि स्कूर मिला लेकिन पिर बात करें हारिस सोयल थोड़ा बात स्कूर करके ज्यादा नहीं कर सके तो हम मुझे ऐसा लग रहा था कि अगर जब रिज्वान और फकर खेले तो मुझे असा लग रहा था पाकिसान कर लेगा आपसे लेकिन ऐसा हुआ नहीं कि वह हमारी पार्टनर्शिक टूट गई और पर उसके बाद हारी सोयला और बाकी दीगर ने इतना अच्छा सा परफॉर्म किया नहीं बस सल्मान अली आगर ने थोड़ा बहुत अच्छा परफॉर्म कर लिया था तो इसकी वैसा ह सब्सक्राइब बॉलिंग आई तो स्कोर मेरे रिजर्व में तो वैसी मैंने आपको बताया कि बहुत कम था लेकिन अच्छा नहीं ता बॉलर के लिए लेकिन फिर भी कुछ फायदा उठा सकते थे लेकिन वही बात है कि आज दिन नहीं था पाकिसान का प्रॉपरली सब्सक्राइब तो यह थोड़ी से बैडला करी उसके बाद फिर मुझे तोड़ा सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हैं तो उसको चाहिए कि अपनी स्पीड ही नहीं होती कुछ वेरिशन भी होती हैं बस बॉल लाके फेक देना ही नहीं होता सब कुछ आपको कुछ थोड़ा पर सब्सक्राइब करें लिए लिए और फिर बात कर लेते हैं कि हमारी पुरी सेरीज में हमारी लेकिने से का रही है ओवरल मुझे थोड़ी सी क्याहिए नहीं तो यह फास लगी नहीं कि जितनी इच्छी हो सकती थी तो यह उन्याइब करने चाहिए थे जो पाबर ने नही आज भी मैं जो समझता हूं हमारे बॉलर कोशिश कर रहते हैं कि 280 जो हैं वो डिफेंड कर लें बड़ जाहर हम 20-40 रन जो है एक तरह से शॉट थे तो जिसकी वसे हमारी बॉलिंग ने इतना प्रॉपर डिफेंड नहीं कर पाए तो इतना मार्ण तो उनको मिलता है कि वह जाह पाकिसान की अब आने वाले सीजिस में किस तरह की प्रिपरेशन जाती है तो बस उमीद करता हूं आपको जो है मेरी वीडियो से अच्छी लग रही होंगी तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तब तक लिए अल्ला हाफिज